हेलो फ्रेंट्स मैं निकील कुमारिक बफीर आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपनी यूट्यूब चनल सीजी पेसी इपाट शाला में सीजी पेसी इपाट शाला में आज हम करेंट अफेर का एक टॉपिक कवर करने वाले हैं लोगसभा चुनाओ 2019 से संबंदित इंपोर्टेंट डाटा और फैक्ट को आज हम देखेंगे आज की इस वीडियो में हम इंडिया लेवल पे आपका लोगसभा चुनाओ से संबंदित डाटा देखने वाले हैं 36 गड़ से रिलेटेड जो भी आपकी ळाटा और फैक्ट है उसे हम करेंट अफेर में कवर करते आ रहे हैं मार्ट महा के रफैर में हमने थ्रोड़ सा कवर किया है अप्रेल महा के current affair में cover कर लिया है अभी 3-4 दिन में आपके 36 गड़ के मही महा का current affair आएगा तो उसमें आपका जो भी बचा हुआ लोगसभा चुनाओ संबंदी जो update है 36 गड़ से related उसे हम उसमें cover करेंगे ठीक तो चलिए शुरू करते हैं देखिए लोगसभा चुनाओ 2019 देखिए मैं इसमें केवल आपको important fact बता रहा हूँ जो चीज़े हम पहले पढ़ चुके है उन चीज़ों को मैं दुभारा नहीं बताऊँगा ठीक जैसे अभी 7 चरणों में आपके लोगसभा चुनाओ संबंद न हुए थे किस किस date में हुए उसे आप पढ़िएगा इसमें क्या है जो अभी चुनाओ संबंद होने के बाद आपके election commission of India के जो आपके अंतिम आकड़े आया है जो data आया है और जो कुछ fact निकल के जो सामने आया है चुनाओ के बाद हम उस पर चर्चा करने वाले हैं ठीक देखिए लोगसभा चुनाओ 2019 साथ चर परणों में आपका लोगसभा चुनाओ संपन्न हुआ तो देखिए अखिल भारतिय इस्तर पर लोगसभा के इतिहास में अब तक का सरवाधिक मतदान हुआ है अखिल भारतिय इस्तर पर 67.11 परसेंट 67.11 यानि 67.11 प्रतिशत मतदान हुए है इस साल यानि लोगसभा चुनाओ 2019 में 67.11 परसेंट मतदान हुए है जो अभी तक के लोगसभा चुनाओ का अब तक का सरवाधिक मतदान परसेंटेज है ठीक देखिए ये जो आपका लोगसभा चुनाओ 2019 हुए इसमें आपके 7 मान्यता प्राप्त राश्ट्रिय दल तथा आपका 59 ठीक 69 छेत्रिय दल इसमें सम्मिलित हुए देखिए साथ मान्यता प्राप्त राश्ट्रिय दल जैसे बीजेपी कॉंग्रेस और छेत्रिय दल जैसे आम आदमी पार्टी हो गया हमारे 36 गड़ में आपका जनता जनता कॉंग्रेस 36 गड़ हो गया अजी जोगी जीकी ठीक त आपके पास 3-4 ओप्शन देदेगा, चार ओप्शन में आपके प्रश्चना आते, CGPSC या वैपम के, चार ओप्शन देदेगा उसनों से पूछेगा निम्ने लिखित में से कौनसा एक राश्ट्रीय दल नहीं है, đेखिए, साथ आपके राश्ट्रीय दल है कौन-कौन से है एक है आपका बीजेपी, दूसरा है कॉंग्रेस, तीसरा है आपका त्रिन मूल कॉंग्रेस, ममता बेनर जी का त्रिन मूल कॉंग्रेस, चोथा है आपका बीएसपी, यानि बहुचन समाजवादी पार्टी, पाच्वा है आपका रास्ट्रवादी कॉंग्रेस पार्टी, फिर Congress, राष्ट्रवादी Congress Party, बहुजन समाजवादी Party, माक्सवादी Communist Party, भारतिय Communist Party, यह साथ जो आपके राजनेतिक दल है, राष्ट्री राजनेतिक दल है, इनके नाम याद रखेगा, important है, ठीक, देखिए, जो आपका लोगसभा चुनाओं है, आप सभी को मालूम है, लोगसभ करके आते हैं, बाकी जो दो है, वो एंगलो इंडियन रहते हैं, जिनका मनोनित करता है राष्ट्रपती, तो जो आपका लोगसभा में, जो चुनाओं हुए है, वो आपके होने वाले थे आपके 543 सीटों के लिए, 543 सीटों के लिए चुनाओं होने वाला था, लेकिन चु 2019 में जो चुनाओं हुए है, वो 542 सीटों के लिए चुनाओं हुए है, देखिए, होना था 543 सीटों के लिए, लेकिन हुआ कितना? 542 सीटों के लिए, एक सीट जो है, उसमें आपका चुनाओं को इस्थगित कर दिया गया, वो सीट है आपका वैलोर तमिल नाडू, वैलो महात्रा में नगदी यानि रुप Champions बरामत किये गए जो कि आपका आचार सहीता का एक लंगन था एक दो उमिद्वार्ण नहीं बहुत सारे उमिद्वारों के पास से भारी महात्रा में नगदी है आपकी खर्च सीमा खर्च सीमा यानि एक उमीदवार एक उमीदवार जो उमीदवार आपका चुनाव लड़ने वाला है वो अपने निर्वाचन छेत्र में या अपने लोकसवा छेत्र में प्रचार प्रसार के लिए अधिक्तम कितनी अधिक्तम कितनी धन राशी प्रचार सीमा है 70 लाग बड़े राज्यों में आपका एक उमीदवार अपने चुनाव छेत्र में अधिक से अधिक 70 लाख रुपए खर्च कर सकता था जो भी चुनाव संपन हो उसमें छोटे राज्यों में मतलब असम हो गया सिक्कीम हो गया गोवा हो गया और आपकी जो सेवन सिष्टर वाले जो राज्या है त्रिपूरा हो गया नागालेंड हो गया यह जो छोटे राज्यों है छोटे राज्यों में एक उमीदवार अपने निर्वाचन छेत्र में अधिकतम 54 लाख रुपे खर्च कर सकता था इसमें ध्यान देने वाली बात एक याद रखिएगा जो दिल्ली है दिल्ली में यह जो लिमिट है खर्च करने की जो सीमा है उसे 70 लाख निर्धारित की गई थी अलग से याद रखना है तो बड़े राज्यों में एक उमीदवार अपने निर्वाचन छेत्र में प्रचार प्रसार के लिए 74 लाख रुपय तक की राशी खर्च कर सकता था जबकि छोटे राज्यों में जैसे गोवा हो गया असम हो गया आपका त्रिपूरा हो गया ऐसे छोटे राज्यों में एक उमिदवार चुनाव के प्रचार प्रस ठीक तो वो जमानत राशी कितनी है वो जमानत राशी है आपका 25,000 रुपए 25,000 रुपए एक उमीदवार को लोग सभा चुनाव लड़ने के लिए 25,000 रुपए की जमानत राशी जमा करनी पड़ी ठीक देखिए ये जो जमानत राशी रहती है ये refundable रहती है लेकिन एक condition रह ठीक यानि छटा हिस्सा इसके पक्ष में वोट पड़ने चाहिए मान लीजिए एक उमीदवार खड़ा है जिसने 25,000 रुपए सिक्योरिटी डिपोजिट किया अब वहाँ पे समझ लीजिए 600 वोट पड़े वहाँ पे कुल 600 वोट पड़े अगर 600 वोट पड़े तो 600 का एक 25,000 रुपए की राशी रिफंड कर दी जाएगी लेकिन अगर उसे 100 से कम वोट मिले यानि 90 वोट मिले या 80 नूट मिले तो यह जो जमानत राशी है जब्ठ हो जाती है इसे याद रखेगा छटा हिस्सा ठीक वैद मतों का छटा हिस्सा उसे प्राप्त होना चाहिए तभी जो जमानत राशी है वो रिफंड होती है देखिए नेक्स्ट है आपका निर्वाचन आयोग निर्वाचन आयोग के बारे में आपका भारतिय सविधान के अनुच्छे 324 भारतिय सविधान के अनुच्छे 324 में आपके निर्वाचन आयोग के बारे बताया गया है जिसमें एक होते है आपके मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो होते है आपके अन्य निर्वाचन आयुक्त मुख्य निर्वाचन आयुक्त है आपके सुनिल अरोडा मुख्य निर्वाचन आयुक्त है आपके सुनिल अरोडा जबकी दो अन्य निर्वाचन आयुक्त है एक है आपके शुशिल चंद्रा और दूसरा है अशोक लवासा सुशिल चंद्रा और अशोक लवासा ठीक देखिए लोग सबा चुनाव में आपका 540 सीटों के लिए आपके चुनाव होने वाले थे इसमें अप देखिएगा, इसमें सीटों को, जो सीट जो है ये दिवाइड है इसमें कितनी सीट are reserved है इस से प्र土प पूछ सकता है दिखे, इस बार जो लोगसभा चुनाओ हुए, ये थे आपके 543 सीटों के लिए लोगसभा चुनाओ होने वाले थे, ति जो 543 सीटों के लिए उसमें से SC, SC केटेगरी के लिए, SC केटेगरी, यानि अनुसूचित जाती वर्ग के लिए, आपका 84 सीट आरक्षित किया गया था, अनुसूचित जाती वर्ग, यानि सेडूल्ड कास्ट के लिए, आपका 84 सीट आरक्षित किया गया था, जबकि SC के टेगरी, यानि सेडूल्ड ट्राइब, अनुसूचित जन ज का सीट रिजर्वर नहीं होता यानि SC ST के अलावा जिदी कोई उमिदवार चुनाव लड़ता है तो जनरल के टिगरी से खड़ा होगा ठीक क्या याद रखना है SC के टिगरी के लिए 84 सीट, SC के टिगरी के लिए आपका 47 सीट देखिए अब जिदी आपसे प्रशन पूछा कि लोग सभा चुनाव 2019 में कितनी सीटे आरक्षित थी आरक्षित सीटों की संख्या कितनी थी यहां क्या पूछ रहा है यहां नहीं आपसे अनुसुचित जाती वर ऒएड करेंगे तो टोटल कितना होता यहां एक सो इकत्ति लोक सवा चुनाव 2019 में आपके आरक्षित सीटों की संख्या थी आपका 317 ठीक अब हुआ की तना चुनाओ आपका 542 सीटों के लिए तो देखिये इस बर 542 सीटों का चुनाओ और चँनाओ परिणाम जब सामने तो उसके बाद देखिए अभी जो वर्तमान में लोक सभा में महिला उमिद्वारों की संख्या 542 सीट में से आपका 78 यानि 78 आपकी महिला उमिद्वार छुन करके आई हैं 542 सीटों में से 78 आपकी महिला उमिद्वार निर्वाचीत हो करके आपके लोक सभा में पहुची है अब 542 में से 78 मैनस कर देंगे तो बचा कितना 464 बाकी जो 6 है वो पूरुस है 464 आपके पूरुष उमिद्वार है यदि 542 सीटों में यदि आपसे प्रश्ण पूछा गया कि वर्तमान लोक सभा में महिला उमिद्वारों की संख्या कितनी है या निर्वाचीत महिला सांसदों की संख्या कितनी है पूछता है तो आपको लगाना है 78 यदि परसेंटेज पूछा कि वर्तमान लोक सभा में न 78 जो महिला आपके सांसद निर्वाची ठोकर के आई है, 78 जो महिला सांसद निर्वाची ठोकर के आई है, तो उसमें से जो सरवाधिक है, उत्तर प्रदेस और पस्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेस और पस्चिम बंगाल इन दो राज्यों से सरवाधिक महिला आपके सांसद नि लोगसभा सीट यानि आपसे प्रश्ण पूछ सकता है कि निमने लिखीत में से किस राज्य में लोगसभा सीटों की संख्या सरवाधिक थी देखे 542 सीटों के लिए टोटल कितना होने वर थे 543 सीटों के लिए तो 543 सीटों में से सरवाधिक सीट किस राज्य में है तो देख स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता स्वतंत्र भारत के पहले मतदाता देखिए भारत में सबसे पहला जो लोकसभा चुना हुआ भारत में सबसे पहला लोकसभा चुनाव आपका प्रारम हुआ था 1951 छो की संपन हुआ आपका 1952 को काफी लंबा समय लगा था वो चुनाव कूँकि पहली बार भारत में चुनाव हो रहे थे तो 1952 के आजपास आपका लोकसभा चुनाव हुआ तो जब स्वतंत्र भारत का पहला लोग सभा चुनाओ हुआ, तो स्वतंत्र भारत के पहले व्यक्ति थे आपके श्याम सरण नेगी, स्वतंत्र भारत में 1952 में हुए आपके आम चुनाओ में श्याम सरण नेगी पहले व्यक्ति थे, जिन्होंने मतदान केंद्र में जा करके अपना पहला वोट दिया था, स्वतंद्र भारत में जब पहली बार चुनाओ हो रहे थे, पहली बार आम चुनाओ हो रहे थे, तो भारत का एक व्यक्ति, श्याम सरन नेगी, श्याम सरन नेगी ने पहली बार जा करके वोट दिया था, यानि ये पहले व्यक्ति थे, जिन्हों ने स्वतंद्र भारत में पहली बर अपने मताधिकार का प्रयोग किया था इन्पोर्टेंट है इनका नाम याद रखिएगा शांसरननेगी वर्तमान में भी जीवीत है इनकी आयू है आपका 103 वर्ष स्वतंद्र भारत के पहले वेक्ति जिन्होंने अपने मताधिकार का प्रयोग किया था, अभी इस साल हुए लोगसभा चुनाओ में, लोगसभा चुनाओ 2019 में इन्होंने फिर से अपने मताधिकार का प्रयोग किया, इनके स्वागत के लिए बकायदा उनके मतदान केंदर में एक रेड कार्पेट बिछाया गया वोट दिया, यदि आपसे पूछा जाये कि सबसे उचा मतदान केंदर, भारत का सबसे इुचा मतदान केंदर है, आपका ताशीग, भारत का सबसे उचा मतदान केंद्र है आपका ताशी गंग जो की लगभग 15,000 पीट की उचाई पर यह एक मतदान केंद्र बनाया गया था हिमाचल प्रदेश में है आपका ताशी गंग प्रश्ण पूछा गया कि लोगसभा चुनाओ 2019 में देखिए पिछले जो हुआ था ल माचल प्रदेश में जो लगभग 15,000 पीट की उचाई पर बनाया गया था ठीक नेक्स्ट है आपका मतदान सॉरी मतपत्र के द्वारा चुनाओ मतपत्र के द्वारा चुनाओ देखिए भारत में आपको जो चुनाओ है वो आपके EVM और वीवी पेट मशीन के द्वारा किय मतपत्र के माध्यम से किया गया कौन सा जगा था वो निजामाबाद तेलंगना तेलंगना राज्ये की निजामाबाद लोगसफा च्छेत्र में आपका मतपत्र के माध्यम से चुनाओ हुए क्यूं हुए क्यूं क्यूंकि यहाँ पे जो इस लोगसफा च्छेत्र में निज 185 उमीदवार चुनाओं के लिए खड़े हुए थे 185 उमीदवार चुनाओं के लिए खड़े हुए थे देखिए एक EVM मशीन में मैक्सिमम 25 से 26 आपके केंडिडेट के नाम आ सकते हैं लेकिन यहां 185 है मतलब अगर setup अगर रखना हुआ तो कम से कम 10 से 12 setup रखना पड़ेगा EVM मशीन का ठीक तो इतना सारा setup cost आपका जो setup cost भी ज्यादा हो जाता इस condition में साथी साथ इतना बड़ा setup अरेंज करने में भी काफी दिक्कत आती इसलिए क्या किया गया कि जो निजामा बात लोगसभा छेतर है यहां पे चुनाओं EVM मशीन के दौरणा करके यहां पे आपक एक जो आपका लोगसभा छेतर है आपका अनंतनाग एक लोगसभा छेतर है देखिए हर चरण में एक जो आपका लोगसभा छेतर है वहां पर चुनाओं संपन्न होते हैं यानि एक एक चरण में आपके एक जो लोगसभा छेतर है उसका पूरा का पूरा आपका चुनाओं स पुल्वार में हमला हुआ जो आपका आतंक वादी जो हमला हुए है ऐसे चेत्रों से घिरा हुआ है तो यह जो अनंतनाग केवल इस एक लोग सभाज छेत्र में चुनाओ संपण कराने के लिए भारतिय निर्वाचन आयोग को तीन चर्णों में यहाँ पर चुनाओ संपण कराना पड़ा थीक इन्पॉर्टोंट है याद रखिएगा कि भारत के किस एक लोग सभाज छेत्र में आपके चुनाओ तीन चर्णों में संपन्न हुए, तो वो है आपका अनंतनाग जमू कश्मीर, अत्यन सम्वेदन चिल छेत्र, यानि आतंगवादी घटनकरम यहाँ पे बहुत ज्यादा होता है, इस कारण से यहाँ पर आपका तीन चर्णों में, एक मतदान केंद्र अनंतनाग में, तीन चर्णों में आपके मतदान संपन्न हुए, अनंतनाग जमू कश्मीर, देखिए, नेक्ष्ट है, सबसे बड़ा लोगसभा छेत्र, सबसे बड़ा लोगसभा छेत्र, यानि छेत्रफल के हिसाब से, एरिया वाइस, छेत्रफल के हिसाब से, सबसे बड़ा लोगसभा छ लोकसभा छेत्र है ये छेत्रपल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा लोकसभा छेत्र था छेत्र है ठीक देखिए इन्पोर्टेंट है यादर कियेगा नेक्स्ट है आपका सरवाधिक मतदाता सरवाधिक मतदाता ये है आपके मलकाज गिरी तेलंगना मलकाज गिरी तेलंगना देखिए भारत में जितने भी आपके लोकसभा छेत्र है उसमें से एक मलकाज गिरी लोकसभा छेत्र तेलंगना का ऐसा है जहाँ पे सरवाधिक मतदा देखिए सरवाधिक मतदाता यहां पे 31 लाक मतदाता है भारत भर में जितने भी लोकसभा छेत्र है उनमें से सरवाधिक सरवाधिक आपके जो मतदाता है वो है आपके मलकाजगीरी तिलंगरा में important है याद रखिएगा सबसे छोटा मतदान केंद्र लोग सभा चुनाओ 2019 लोग सभा चुनाओ 2019 में सबसे छोटा मतदान केंद्र जो अस्थाई रूप से बनाया गया था आपका हुईलियांग अरुनाचल प्रदेश अरुनाचल प्रदेश हुईलियांग में सबसे छोटा मतदान केंद्र अैस्थाई रूप से बनाया गया था केवल एक व्यक्ती के लिए यहाँ एक व्यक्ती ने आकरके अपना वोट डला था जिसके लिए अस्थाई रूप से आपका हुईलियांग अरुनाचल प्रदेश में आपका इसका setup इस थाई रूप से मतदान केंदर बनाया गया था, देखिए, भारत का सबसे छोटा मतदान केंदर है, आपको हुई लेया, उसके बाद दूसरा सबसे छोटा मतदान केंदर था हमारे 36 गड़, 36 गड़ का सेरा डांट, सेरा डांट कोरिया जिला, देखिए, कई अफेयर का जो हमने वीडियो में जो हमने कवर किया था लोगसभा से संबंधिन इन्पोर्टेंट डाटा उसमें मैंने लिखा है सेरा डांड जो की कोरिया जीले में हैं लेकिन एक जगल लिखा है कि जहां 36 गड़ के ऐसे कौन-कौन से आपके लोगसभा छेत्र या मतदान कें के राते और विदान सावा छेत्र के अंतर्गत बहुत सारे मतदान केंट्र आते तो जो सेरा डांड है सेरा डांड आपका भरत पूर-सक्रेंपर लोगसभा छेत्र यह बहुती भरतपूर सोनहत विधानसवाच्षेत्र कोर्भा लोकसवाच्षेत्र के अंतर गताता है, समझेगा, जो आपका सेरा डांड है, सेरा डांड कोरिया जीले में जरूर है, लेकिन वो कोर्भा लोकसवाच्षेत्र के अंतर गताता है, समझ रहे हैं, सेरा डांड जो की कोरिया जी सबसे युवा सांसद भारतिय इतिहास में, भारतिय लोगसभा चुनाओ के इतिहास में, अब तक की सबसे युवा सांसद जो की चुन करके आई है, वो है आपकी चंदराणी मूर्मा, यह एक बिजेपी कैंडिडेट थी, 25 वर्षी है, चंदराणी मूर्मा, देखिए, क्यों उडिसा, क्योंजर लोगसभा चेत्र जो की उडिसा राज्य में है, तो यहां से यह एक बिजेपी कैंडिडेट है, जो चुन करके आई है, लोगसभा के इतिहास में, सबसे युवा सांसद है यह, 25 वर्षी है, चंदराणी मूर्मा, नाम याद रखिएगा, सबसे गरीब स सबसे गरीब सांसद है आपके प्रताप चंदर सारंगी, प्रताप चंदर सारंगी जो के सबसे गरीब सांसद है, बाला सोर उडिसा, बाला सोर उडिसा संबंदित है, देखिए, यह जो प्रताप चंदर सारंगी है, यह जोपड़ी में रहते है, ट्रेवल करते है, साइकल म ठीक, लोगसभा के इतिहास में अब तक के सबसे गरीब सांसद है आपके प्रताप चंद्रे सारंगी, इनका भी नाम याद रखेगा बाला सोर उडिसा, देखिए, जीत दर्ज, सरवाधिक अंतर, सरवाधिक अंतर से और सबसे कम अंतर से, लोगसभा चुनाव 2019 में किस 6.89 लाग, 6.89 लाग, ठीक, 6.89 लाग वोटो के अंतर से, यानि सरवाधिक अंतर से आपका ये इनोंने चुनाव जीता है, ठीक, ये जो है, ये आपके नवसारी, नवसारी गुजरात, नवसारी गुजरात के C.R. पाटिल ने सरवाधिक अंतर से आपका लोगसभा जीता, ठीक, सबसे कम अंतर से जीते हैं आपके भोलानाथ, भोलानाथ कई जगों पर आपको इनका नाम देखने के लिए मिलेगा, आपका BP सरोज, ठीक, दोनों एक ही है भोलानाथ, जो की मचली सहर UP से BJP candidate है उन्होंने लोगसभा चुनाव जीता है इन्होंने मातर 181 वोटों के अंतर से जीता, ठीक इन्पोर्टेंट है, याद रखिएगा देखिए, देखिए नेक्ष्ट है, आपका सत्रवा लोगसभा चुनाव देखिए, अभी जो चुनाव संपन्न हुए लोगसभा चुनाव 2019 ये भारत का सत्रवा लोगसभा चुनाव था ठीक, इन्पोर्टेंट है, याद रखिएगा प्रश्नियदी पूछा जाए, कि लोगसभा चुनाव 2019, जो अभी हाल फिलाल बे संपन्न हुआ वो कौन से नंबर का था तो ये सत्रवा लोगसभा चुनाव था याद रखिए, ठीक, भारत के सोलवे प्रधान मंत्री भारत के सोलवे प्रधान मंत्री आपके न्युक्त हुए आपके नरेंद्रमोदी ठीक, बहुमत प्राप्त दल के नेता के रूप में सोलवे प्रधान मंत्री के रूप में न्यूक्त किया गया आपके नरेंद्र मोदी को देखिए यदि आपसे प्रशन पूछा जाए कि जो लोकसभा चुनाओ है वो कौन सा था 17 नंबर का लोकसभा चुनाओ था लेकिन जो प्रधान मंत्री बने वो कौन से नंबर के है 16 नंबर के प्रधान मंत्री बने है आपके न दरेंद्र मोदी जी ने शपत लिया, ठीक, कैविनेट मंत्री के तौर पर आपके 24 मंत्रियों ने, 24 मंत्रियों या 24 सांसदों ने, 24 सांसदों ने कैविनेट मंत्री के रूप में शपत लिया, राज्य मंत्री स्वतंतर प्रभा के रूप में आपके 9 मंत्री या 9 सांसदों ने शपत लिया, जबकि राज्य मंत्री के रूप में, राज्य मंत्री के रूप में आपके 24 सांसदों ने शपत लिया, ठीक, प्रधान मंत्री 1, कैबिनेट मंत्रीयों की संख्या 24, राज्य मंत्री स्वतंदर प्रभा की संख्या 9, राज्य मंत्रीयों की संख्या 24, ठीक, इन्प प्रवी लोकसभाद चुनाव में जो आपके मंत्री परिशत का आकार है आपका 58, देखिए यदि आपसे प्रशने पूछा जाए कि मंत्री परिशत का आकार कितना है या मंत्री परिशत में कितने आपके सांसद है सम्मिलित है तो सांसदों की संख्या है आपके 58, मंत्री परि मंत्री मंदल पूछ रहा है कि मंत्री परिश्यत पूछ रहा है उसके हिसाब से देखके option लगाना है मंत्री मंदल पूछे या cabinet मंत्री पूछे तो उसमें मंत्रियों की संख्या है 24 यदि आप से मंत्री परिश्यत मंत्रियों की संख्या पूछे तो वह संख्या है आपका 58 ठी जो cabinet मंत्री है इस 24 मंत्रियों में से आपका जो महिला मंत्री है या महिला cabinet मंत्री है उनकी संख्या है तीन महिला cabinet मंत्रियों की संख्या कितनी है तीन है इंपोर्टेंट है याद रखिएगा ठीक और राज्य मंत्री की रूप में राज्य मंत्रियों की रूप में तीन सांसद सांसदों ने सपत लिया ठीक कैबिनेट मंत्री के रूप में तीन महिला सांसदों ने सपत लिया जबकि राज्य मंत्री के रूप में तीन महिला सांसदों ने सपत लिया यदि आपसे प्रशन में क्या पूछ रहा है समझ के लगाईएगा मंत्री मंदल में या क्याबिनेट मंत्री में महिला मंत्रियों की संख्या कितनी है तीन मंत्री परिसद में महिला मंत्रियों की संख्या कितनी है ठीक प्रोटेम स्पीकर प्रोटेम स्पीकर आपके जो है वो है आपके संतोस गंगवार उन्हें प्रोटेम इस्पिकर न्यूक्त किया गया अभी जो पहला सत्र जब इसका आयोजन किया जाएक लोगसभा चुनाओ का तब उसमें वे लोगसभा चुनाओ के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को सपत दिलाएंगे ठीक तो सत्रवी लोगसभा कि आपके प्र राज्य या केंद्र रशाषित प्रदेशों के जो यहां पर सुची है उसे याद रखिएगा देखिए सरवाधिक मतदान सरवाधिक मतदान भारत के टोटल 29 राज्य और साथ केंद्र शाषित प्रदेशों में ठीक overall बात कर रहा हूं यहां पर राज्यों की बात नहीं कर राज्य प्लस केंद्र शाषित प्रदेश, overall, सरवाधिक मतदान कहां पर हुए, देखिए, लक्ष द्वीप में आपका सरवाधिक मतदान हुए, overall, लक्ष द्वीप में, लक्ष द्वीप में जितने भी आपके रजिस्टर्ड वोटर थे, यानि पंजिकृत वोटर थे, तो 85.38 प्रतिशत आपके वोटरों ने अपने मतदाताओं ने अपने मतदाधिकार का प्रयोग किया, यदि आपसे प्रशन पूछा जाए, कि कि राज्य या केंद्र शाचित प्रदेश में लोगसफ़ चुनाओ 2019 में सरवाधिक मतदाताओं ने अपने मतदाधिकार का प्रयोग किया, तो वो है आपका लक्षित भी इन्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, नेक्स्ट है सरवाधिक महिला मतदाता, लोगसफ़ चुनाओ 2019 में किस राज्य या केंद् प्रदेशों में टोटल, टोटल रजिस्टर्ड वोमें वोटर्स या पंजीकरित महिला आपके मतदाताओं में से कितने महिला मतदाताओं ने अपने मतदाधिकार का प्रयोग किया, देखिए, पहले पोजिशन पर है आपका लक्ष द्वीप, लक्ष द्वीप में आपके 86 6.49% महिला मतदाताओं ने अपने मतदाधिकार का प्रयोग किया, सेकेंड नमबर पर है मनिपूर 84.14%, थर्ड नमबर पर है त्रिपूरा 82% टॉप 3 के नाम याद रखिएगा, ठीक, नेक्स्ट है आपके मतदाताओं में व्रिद्धी, मतदाताओं में व्रिद्धी यानि ज तो हाली में संपन्न हुआ लोगसभा चुनाओ 2019, तो किस राज्य में मतदाताओं की संख्या में व्रिद्धी हुई, ठीक, तो वो है आपके मतद्धे प्रदेश, मतद्धे प्रदेश में आपके 9.65% अधिक, पिछली लोगसभा चुनाओ से 9.65% अधिक आपके मतदाताओ उन्हें अपने मतदीकार का प्रयोग किया है, ठीक, अब देखिए, मतदाता, पुरुष और महिला, यानि मेल वोटर्स और फीमेल वोटर्स, ठीक, देखिए, लोगसभा चुनाओ 2019 में जितने भी आपके रजिस्टर्ड या पंजी कृत मतदाता थे, तो उसमें से पंजी क मतदाताओं ने अपने मतदीकार का प्रयोग किया, जबकि पंजी कृत महिला मतदाताओं में से 66.79% यानि 66.79% महिला मतदाताओं ने अपने मतदीकार का प्रयोग किया, इन्पोर्टेंट है, याद रखिएगा, दोनों में आपका 0.1 का डिफरेंस है, ठीक, तो चलिए, य सारे के सारे आकड़े important है मैं ये नहीं बोलता कि इससे प्रश्ण आएंगे या नहीं आएंगे लेकिन लोगसभा चुनाओ अभी हाल फिलाल में संपन्न हुआ है तो इससे related basic fact आपको मालू होने चाहिए प्रश्ण कहीं से भी आ सकता है फिलाल तो अभी अगले 3-4 मेहने में जितने भी exam होंगे उन exam में आपसे लोगसभा चुनाओ से related आपसे data percentage पूछ सकता है important factors अभी प्रश्ण पूछ सकता है तो फिलाल अभी अगले 2-3 मेहने में जितने भी आपके exam होने वाले है उन सारे exam के लिए इसे prepare करके रखियेगा ठीक तो चलिए आज का वीडियो हम यहीं समाप्त करते है किसी प्रगर डाउट हो तो आप DJ कमेंट करके पूछ सकते है चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्स्राइब कर दीजेगा लाइक और शेयर जरूर कीजेगा धन्यवाद